hello students, तो अब हम सॉल्व करने वाले हैं एक्सरसाइज 10.2 का क्वेश्चन नंबर 8। तो देखिए क्वेश्चन कह क्या रहा है, find the equation of line whose perpendicular distance from the origin is 5 units. मतलब क्या कि एक कोई लाइन है जिसका ओरिजिन से परपेंडिकुलर डिस्टेंस 5 यूनिट है और जो and the angle made by the perpendicular with positive X axis, और जो परपेंडिकुलर लाइन हमने ड्रॉ किया है वो एक्स एक्सिस से 30 डिग्री का एंगल बना रहा है, तो हमें उस लाइन का इक्वेशन फाइंड करना है। तो देखिए हमने इसके लिए जो स्टैंडर्ड फॉर्म पढ़ा हुआ है कि अगर ये हमारा कुछ इस तरीके से एक्स एक्सिस है और ये वाई एक्सिस है और कोई एक लाइन कुछ इस तरीके से पास कर रही है, तो अगर हम ओरिजिन से इस लाइन पे ऐसा परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं तो इसका लेंथ अगर पी है और ये जो परपेंडिकुलर है वो एक्स एक्सिस से कुछ एंगल थीटा फॉर्म करती है, तो इस टाइम पे हमने इसके लिए जो इक्वेशन पढ़ा हुआ है वो इक्वेशन होता है x cos theta plus y sine theta is equal to P. ये कुछ इस तरीके से हमारा इक्वेशन होता है। तो अगर हम यहाँ पे देखें तो हमारे क्वेश्चन में देखिए दिया क्या हुआ है, डिस्टेंस फ्रॉम द ओरिजिन, तो यानी ये जो डिस्टेंस है ओरिजिन से ये पी होता है इस केस में, तो पी की वैल्यू यहाँ पे 5 गिवन है। And the angle made by the perpendicular with positive X axis, ये पॉजिटिव एक्स एक्सिस से ये जो एंगल फॉर्म कर रहा है परपेंडिकुलर वो थीटा है, यानी कि ये 30 डिग्री के इक्वल दिया हुआ है। तो हमें इस टाइम पे इक्वेशन फाइंड करना है लाइन का। तो देखिए ये कुछ इस तरीके से हम यहाँ पे थीटा की वैल्यू 30 डिग्री, पी की वैल्यू 5 पुट कर देंगे तो हमारा जो इक्वेशन होगा लाइन का वो मिल जाएगा। तो सबसे पहले तो हम लिखेंगे क्या, since we know that, since we know that the equation of line, the equation of line having, having distance from origin is P and make an angle theta from x axis positive direction में to perpendicular is। तो ये क्या होता है, तो इसके लिए हमने पढ़ा हुआ है क्या, x cos theta plus y sine theta is equal to P। तो अगर यहाँ पे हम देखें तो इसमें हमें गिवन क्या है क्वेश्चन में, तो हमें क्वेश्चन में गिवन है theta is equal to 30 degree and P is equal to 5 units. तो यानी कि हम इसको यहाँ पे पुट कर देंगे तो ये हो जाएगा x cos 30 degree plus Y sine thirty degree is equal to P. P की वैल्यू फाइव है तो यहाँ पे हम फाइव पुट कर देंगे। तो अगर हम देखें तो कॉस थर्टी की वैल्यू क्या होती है और साइन थर्टी की वैल्यू क्या होती है, तो देखिए कॉस थर्टी की जो वैल्यू होती है वो रूट थ्री बाई टू होता है, तो हम यहाँ पे इसको रूट थ्री बाई टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, प्लस वाई साइन थर्टी की वैल्यू जो होता है वन बाई टू होता है, तो वन बाई टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, इज इक्वल टू फाइव। इसको आगे अगर हम सॉल्व करें तो देखिए यहाँ पे होगा क्या, ये इसको हम लुक, लिख सकते हैं root three x by, sorry यहाँ पे टू होगा, तो टू प्लस ये हो जाएगा y by two is equal to five. और अगर हम देखें तो यहाँ से जो है ये एलसीएम आ जाएगा टू और ये हो जाएगा root three x plus y is equal to five, और इसी को हम लिख सकते हैं root three x plus y, और ये इधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा तो इज़ इक्वल टू टेन, और ये बन जाएगा root three x plus y minus ten is equal to zero. तो इस तरीके से ये माइनस टेन है इज़ इक्वल टू ज़ीरो, ये हमारा इक्वेशन होगा लाइन का, जिसका डिस्टेंस ओरिजिन से फाइव यूनिट होगा और जिसका जो ये परपेंडिकुलर, अ, जो डिस्टेंस है इसके लिए हम जो लाइन ड्रॉ करेंगे वो एक्स एक्सिस से थर्टी डिग्री का एंगल फॉर्म करेगी। तो I hope कि आपको ये समझ में आया होगा। देखिए इसमें मेनली बस था क्या, हमें इस फॉर्मूले पे बेस्ड था ये पूरा क्वेश्चन, ये फार्मूला हमें इसमें पता होना चाहिए। और थीटा किस तरीके से यहाँ पे फाइंड होता है, तो देखिए थीटा जो होता है ये परपेंडिकुलर जो लाइन हम ड्रॉ करते हैं वो यहाँ से एंगल फॉर्म करता है, ना कि ये वाली लाइन, तो इसको ध्यान देना है। और यहाँ पे पी क्या होता है, तो ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस होता है इस लाइन का ओरिजिन से। तो I hope कि आपको ये क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। फर्दर अगर अभी भी आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे के जो भी क्वेश्चन हैं उस सारे क्वेश्चन के सॉल्यूशंस विथ कॉन्सेप्ट आपको इसी चैनल पर मिलने वाले हैं। तो चलिए मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।